मां स्कंदमाता दुर्गामां का पांचवां स्वरूप है। नवरात्र पूजन के पांचवें दिन स्कंदमाता के स्वरूप की उपासना की जाती है। मां स्कंदमाता का मंदिर उत्तर प्रदेश के पवित्र नगरी यानी वाराणसी में मौजूद है। मोक्ष के द्वार खोलने वाली माता परम सुखदाई हैं। मां अपने भक्तों की समस्त इच्छाओं की पूर्ति करती हैं। आइए जानते हैं मां के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। स्कंदमाता नाम का अर्थ, स्कंद का अर्थ स्वामी कार्तिकेय और माता का अर्थ माँ है, अतः इनके नाम का अर्थ ही स्कंद की माता है। यह कमल के आसन पर विराजमान है, इसलिए इन्हें पद्मासन देवी भी कहा जाता है। मां स्कंदमाता को विद्यावाहिनी, माहेश्वरी और गौरी के नाम से भी जाना जाता है। मां स्कंदमाता का मंत्र ह्रीं क्लीं स्वामिन्य नमः। मां स्कंदमाता का श्लोक सिंहासनगता नित्यम पद्माश्रित करद्वया शुभदास्तु सदा देवी स्कंदमाता यशस्विनी। मां स्कंदमाता का स्वरूप। मां स्कंदमाता का स्वरूप सूर्यमंडल की अधिष्ठात्री देवी होने के कारण इनके चारों ओर तेज दिखता है। देवी स्कंदमाता की चार भुजाएं हैं। एक हाथ में वह एक कमल धारण किए हुए हैं, दूसरे हाथ में संगीत वाद्य यंत्र, तीसरे में शुभ संकेत है और चार भुजाओं वाली स्कंदमाता दाहिने भुजा से भगवान स्कंद को गोद में पकड़े हैं। मां स्कंदमाता कमल के आसन पर विराजमान है। मां शेर की सवारी करती हैं। स्कंदमाता की कथा। स्कंद शिव और पार्वती के दूसरे और षडानन छह मुख वाले पुत्र कार्तिकेय का एक नाम है। भगवान स्कंद कुमार कार्तिकेय नाम से भी जाने जाते हैं। ये प्रसिद्ध देवासुर संग्राम में देवताओं के सेनापति बने थे। पुराणों में इन्हें कुमार और शक्ति कहकर इनकी महिमा का वर्णन किया गया है। इन्हीं भगवान स्कंद की माता होने के कारण माँ दुर्गा जी के इस स्वरूप को स्कंदमाता के नाम से जाना जाता है। स्कंदमाता की पूजा विधि। स्कंदमाता को पीले रंग की वस्तुएं सबसे प्रिय हैं, इसलिए उनके भोग में पीले फल और पीली मिठाई अर्पित की जाती है। एक देवी को पीले चंदन व कुमकुम का तिलक लगाएं। दो पीले फूलों की माला अर्पित करें। तीन छह इलायची के साथ एक केले का भोग लगाएं। चार घी का दीपक जलाएं। पांच देवी को अक्षत, धूप, गंध, फूल, बताशा, पान, सुपारी, लौंग चढ़ाएं। माता की आरती कर शंख बजाएं और मंत्रों का जाप करें। स्कंदमाता उपाय। एक विवाह में रुकावटें दूर करने के लिए छत्तीस लौंग और छह कपूर के टुकड़े, हल्दी और चावल मिलाकर मां दुर्गा को आहुति दें। आहुति देने के पहले लौंग और कपूर पर बाधा निवारण मंत्र का ग्यारह माला जप करें।
सर्व बाधा निवारण मंत्र, सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्विता मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशय। दो संतान प्राप्ति के लिए लौंग और कपूर में अनार के दाने मिलाकर मां दुर्गा को आहुति देने से संतान सुख की प्राप्ति होगी। आहुति से पहले सामग्री पर पांच माला बाधा निवारण मंत्र जरूर पढ़ें। तीन कारोबार के लिए लौंग और कपूर में अमलताश के फूल मिलाए। अगर अमलताश नहीं है, है तो कोई भी पिला फूल मिलाए। फिर मां दुर्गा को आहुति दें। आहुति से पहले सामग्री पर बाधा निवारण मंत्र की एक माला जप करें। चार स्वास्थ्य संबंधी परेशानी के लिए एक सौ बावन लौंग और बयालीस कपूर के टुकड़े लें। इसमें नारियल की गिरी, शहद और मिश्री मिला ले और इससे हवन करें। आहुति से पहले सामग्री पर बाधा निवारण मंत्र की पांच माला जप करें। JAI MATA DI.